आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूजी से बना हुआ बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये देखिए, ऐसे बनेंगे आपके सूजी के नाश्ता, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही क्रिस्पी कि आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं कई महीनों तक एयर टाइट कंटेनर जार में। और इतना टेस्टी बनता है ना कि जब आपको कुछ भी झटपट सा बनाना हो, इंस्टेंट बनवाना हो, तो ये आप बना लीजिए और इसको चाय के साथ या इवनिंग स्नैक पे इसे आप खाइए। देखिए कितने क्रिस्पी ये बनके तैयार हुए हैं। एक एक चीज़ मैं आपको दिखा रही हूँ और जैसे ही मैं इसको तोड़ रही हूँ ना, ये फट से टूट जा रहे हैं। देखिए कितने क्रिस्पी हैं। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करिए। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ मैंने पहले इसका हम एक मसाला तैयार करेंगे। यहाँ मैंने धनिया ले लिया है, हरी मिर्च है एक, और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ हैं यहाँ पे। इसी के साथ मैं ले रही हूँ तीन कश्मीरी लाल मिर्च यहाँ पे ले रखी है, जिसको मैंने गर्म पानी में भिगो के रखा था। अब यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ मैं, और इसी के साथ अब ना यहाँ पे मैं क्या करूँगी, एक चौथाई चम्मच हल्दी भी डाल देंगे इसमें, और इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे। तो ये मेरे पास सूखा हुआ कड़ी पत्ता है, अगर आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश डाल सकते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब मैं डेढ़ कप ले रही हूँ सूजी। सूजी यहाँ पे आपको बारीक वाली लेनी है, तो अगर आपके पास मोटी वाली है तो आप उसको मिक्सी में डाल के पीस लीजिए, आपकी सूजी बारीक हो जाएगी। अब यहाँ पे मैंने डेढ़ कप सूजी इसमें डाल ली है मिक्सिंग बाउल में। अब क्या करना है, जो हमने मसाला अभी जो पीस के रखा है ना, धनिया मिर्ची लहसुन वगैरह का, वो यहाँ पे इसमें अब सारा डाल देंगे। आप चाहें तो इसे बारीक कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इसको पीस के डालेंगे ना तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा और बहुत टेस्टी लगेगा। मुंह में खाते वक्त वो आएगा नहीं, तो इसको आप पीस के डालेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा पानी उसी जार में करके मैं डाल दे रही हूँ और अब इसको ना अच्छे से मिक्स करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मिक्स करना है आपको, पहले पानी नहीं डालना है आपको, यहाँ पे पहले मिक्स करना है। तो यहाँ मैं चम्मच की सहायता से इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब मैं इसे हाथों से अच्छे से गूंदूंगी। तो यहाँ थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हमें एक डो तैयार करना है। तो यहाँ पे डो को तैयार कर लेते हैं। ये हाथों से ही अच्छे से मिक्स होएगा। जब तक इसको आप हाथों से अच्छे से मिक्स नहीं करेंगे तो सारे मसाले आपस में अच्छे से मिलेंगे नहीं। तो आपको यहाँ पे हाथों से ही अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पे गीला डो तैयार करना है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच यहाँ पे तेल डाल के इसको मैं अच्छे से फैला दे रही हूँ। यहाँ पे देखिए अच्छे से इसको फैला देना है पूरे आटे में। और इसको अब क्या करना है, मैं यहाँ पे इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दे रही हूँ रेस्ट पे। अब पंद्रह मिनट बाद देखते हैं यहाँ पे, तो देखिए जो ये सूजी है ना वो सेट हो चुकी है अच्छे तरीके से और डो भी बहुत बढ़िया से सेट हो गया है। इसको हम अब बनाने के लिए तैयार करते हैं स्नैक्स को। थोड़ा सा एक बार मैं मसल लूँ इसको। तो यहाँ पे अब देखिए तैयार है बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो यहाँ मैं एक लोई तोड़ रही हूँ, थोड़ी सी बड़ी लोई तोड़ रही हूँ। आप छोटी-छोटी लोइयाँ भी तोड़ के बना सकते हैं। हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लीजिए, नहीं तो ये हाथों में चिपकेंगे। अब यहाँ पे देखिए एक रोल मैं तैयार कर ले रही हूँ, उसको एक पेड़ा तैयार कर ले रहे हैं। अब पेड़ा यहाँ पे तैयार हो गया है। चलिए अब इसको बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए तैयार है। अब क्या करना है यहाँ पे देखिए, अब मैं यहाँ पे इसको एक प्लेटफॉर्म पे लेके इसको अब यहाँ पे रोल करूँगी। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चावल का आटा, आप मैदा या नॉर्मल आटा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे बस अब इसको ना मैं बेलूँगी। तो यहाँ मैं एकदम इसको पतला बेलने वाली हूँ। तो यहाँ पे इसको एकदम पतला बेल लेते हैं। तो थिकनेस मैं अभी आपको बता दूँगी, एकदम इसको पतला बेलना है। यहाँ पे इस तरीके से अभी आपको पता भी चल जाएगा। अब इसको मैं स्क्वायर शेप में कट करने वाली हूँ। तो यहाँ पे स्क्वायर शेप में मैं कट कर रही हूँ। आप जैसे नमक पारे बनते हैं ना, वैसे भी उस शेप में भी इसको कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको देखिए स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ ताकि जो नाचोस का डिज़ाइन है ना वो आ जाए इस पर। तो बहुत इजी आ जाता है, बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगी नाचोस को कट करने का। आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी नाचोस को कट करने में कि कैसे बनाएं और कैसे कट करें। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा जो ये आटा है इसको हटा देते हैं और अब इसको कट कर लेते हैं। तो यहाँ मैं इसको अब कट कर लेती हूँ। देखिए आपको बताती हूँ, पहले बीच में इसके स्क्वायर के हमें फोर पार्ट्स कर लेने हैं, यानी चार हिस्सों में इसको बांट लेना है। अब इसको मैं डिवाइड कर ले रही हूँ, देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं इसको डिवाइड करके अब यहाँ पे देखिए इस साइड से कॉर्नर से लेके दोनों साइड से हमें इसको इस तरीके से कट करना है। ये देखिए इस तरीके से कट करेंगे, यहाँ से इस तरीके से भी मैं कर लेती हूँ। और आप थिकनेस इसकी देखिए एकदम पतली है यहाँ पे। अब ना मैं यहाँ पे इसको भी बीच में से कट कर ले रही हूँ और ये देखिए हमारे नाचोस का डिज़ाइन जो है वो आ गया है ट्रायंगल शेप में, सारे अपने आप आ गए हैं। देखिए कितने बढ़िया ही लग रहे हैं देखने में। तो इसी तरीके से यहाँ पे सारे तैयार करेंगे कट कट के। ये देखिए अब इसको हमें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पे एक अच्छा सा कलर आने तक। तो एक बार में जितने आ जाए ना उतने आप डाल सकते हैं, बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं। ऑयल जो है वो हमारा मीडियम ही हीट होना चाहिए और लो टू मीडियम हीट के बीच में ही इसको हम फ्राई करेंगे। तो ये देखिए एक बार इसको हम चला दे रहे हैं, ऐसा नहीं है चिपकेगा कुछ होगा। और देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है। इसको अब निकाल लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी ये फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए देखने से लग रहा है ना कितने क्रिस्पी ये बन के तैयार हुए हैं। तो ऐसे ही स्नैक आप घर पे बना के तैयार करिए, लंच बॉक्स में दीजिए बच्चों को, ब्रेकफास्ट में या इवनिंग स्नैक्स के तौर पे आप लोग भी इसको चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगते हैं, इतने क्रिस्पी कि इसको स्टोर करके भी रखा जा सकता है कई दिनों तक। मैंने भी काफ़ी सारा बनाया है और इसको स्टोर करके रखा है। तो ये देखिए इस तरीके से ये यहाँ पे नाचोस कुछ तैयार होने वाले हैं सूजी के। और इसी तरीके से यहाँ पे मैं सारे बना के तैयार कर रही हूँ। देखिए कितने बढ़िया से, जितने चाहे इसमें आप डाल दीजिए, बस ओवरलोडेड मत करिएगा इसको। बस यहाँ पे यह है कि इसको डालते जाइए, डालते जाइए, तुरंत डालते जाइए। फ्लेम को जब आप डाल रहे हैं तो एकदम लो पे रखना है, हाई फ्लेम पे मत इसको फ्राई करिएगा, नहीं तो ये बाद में ना सॉफ्ट पड़ जाएंगे या तो वो जल जाएंगे, वो फिर अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो ये भी फ्राई हो चुका है, इनको भी मैं निकाल लेती हूँ। और इतने बढ़िया ये सूजी के स्नैक्स बनके तैयार हुए हैं ना, ये देखिए यहाँ पे देख सकते हैं। सारे इसी तरीके से बनाइए और बच्चों को दीजिए, तो हेल्दी भी है, सूजी से बनके तैयार हुआ है।
आप चाहें तो इसे बेक भी कर सकते हैं। तो आप चाहें इसको कढ़ाई में बेक कर लीजिए, चाहे इसको आप अवन में भी बेक कर सकते हैं। वन एटी डिग्री पे इसको 10 से 15 मिनट के लिए आप बेक पे कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए कितने बढ़िया से ये फ्राई हो चुके हैं, बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुए हैं। तो यहाँ पे आप भी इसे घर पे बनाइए और ये हमारा सूजी का बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनके तैयार है। वीडियो देखने के लिए thank you so much.